Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC MTS का 5 सितंबर के फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 5 सितंबर के फर्स्ट शिफ्ट के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC MTS exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि गंगूबाई हंगल ये जो आपका किस घराने से संबंधित है। तो देखिए गंगूबाई हंगल की बात कर ले तो ये आपके किराने घराने से संबंधित है, तो किराना घराना आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले किराना घराने के प्रसिद्ध गायक के बारे में, जहां से एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि पंडित भीमसेन जोशी, सवाई गंधर्व, सुरेश बाबू माने, प्रभा अत्रे, हीराबाई बांदोडकर, इसके अलावा मानिक वर्मा और सुरेश बाबू माने, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपके किराने घराने से है। इसके अलावा लखनऊ घराने के प्रसिद्ध गायक की अगर मैं बात कर लूँ तो लखनऊ घराने के प्रसिद्ध नर्तक की बात कर ले तो पंडित बिरजू महाराज, अच्छन महाराज, ईश्वरी प्रसाद, ठाकुर प्रसाद जो कि आपके वाजिद अली शाह के दरबारी नर्तक थे, श्री बिंदादीन महाराज, कालिका प्रसाद, भैरव प्रसाद, मधुरिता सारंग, शाश्वती सेन, इसके अलावा पंडित लच्छू महाराज और इनकी जो शिष्या थी वो आपका कुमकुमधर, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपके लखनऊ घराने से है। इसके अलावा अगर बनारस घराने की बात कर ले तो देखिए बनारस घराने में पंडित बड़े रामदास जी, पंडित छोटे रामदास जी, पंडित महादेव प्रसाद मिश्र, पंडित राजन साजन मिश्र, इनका जो संबंध है ये आपका बनारस घराने से है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ठुमरी में जो है ये आपका गिरिजा देवी को जो है ठुमरी गायिका के नाम से जो है वो जाना जाता है और गिरिजा देवी का भी जो संबंध है ये आपके बनारस घराने से है। इसके अलावा ठुमरी गायिकों में और कौन कौन आपकी आ जाती है तो रसूलन बाई, बड़ी मोती बाई, इसके अलावा सिद्धेश्वरी देवी, इन सभी का भी जो संबंध है ये आपके बनारस घराने से है। इसके अलावा प्रमुख कथक नर्तक की बात कर ले तो देखिए ये जो आपका सितारा देवी है जो कि आपका कथक नृत्य से संबंधित है और इनके अगर घराना पूछा जाए तो ये आपके बनारस घराने से संबंधित है। इसके अलावा क्वीन जयंती माला ये जो आपका बनारस घराने से संबंधित है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा अगर मेवाती घराने के प्रसिद्ध नर्तक की बात कर ले तो देखिए पंडित जसराज, मोती राम, मनी राम और संजीव अभ्यंकर, इनका जो संबंध है ये आपका मेवाती घराने से है। ग्वालियर घराने की बात कर ले तो हद्दू खान, हसू खान और नथु खान, इनका जो संबंध है ये आपका ग्वालियर घराने से है। पटियाला घराने की बात कर ले तो इनके जो प्रसिद्ध संगीतकार हैं वो आपके बड़े गुलाम अली खान, अजय चक्रवर्ती, राज अली खान, बेगम अख्तर, निर्मला देवी, नैना देवी और परवीन सुल्ताना, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपके पटियाला घराने से है। तो ये सारे पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि हेमा मालिनी एक प्रशिक्षित सॉरी प्रशिक्षित किस शास्त्रीय नृत्य की जो है नृत्यांगना है? तो देखिए हेमा मालिनी की बात कर ले तो ये आपका भरतनाट्यम नृत्य से संबंधित है, तो भरतनाट्यम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि गुलाबो सपेरा ये जो आपका किस नृत्य शैली से संबंधित है? तो देखिए गुलाबो सपेरा की बात कर ले तो ये जो आपका कालबेलिया नृत्य से संबंधित है, तो कालबेलिया नृत्य आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका कालबेलिया नृत्य है ना, ये आपका राजस्थान राज्य का जो है एक लोक नृत्य है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि कालबेलिया नृत्य को ही जो है आपका सपेरा नृत्य या फिर स्नेक चार्मर डांस के नाम से भी जो है वो जाना जाता है। एग्जाम में पूछा जाता है कि इनमें से कौन से नृत्य को जो है सपेरा नृत्य या स्नेक चार्मर डांस के नाम से जाना जाता है, तो ये आपका कालबेलिया नृत्य को जो है वो जाना जाता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका कालबेलिया नृत्य है ना, इस नृत्य को वर्ष 2010 में जो है यूनेस्को की मानवता की अमृत सांस्कृतिक विरासत सूची में भी जो है इसे शामिल किया गया था। तो ये सारे फैक्ट जो है आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि असम में फसल कटाई का उत्सव कौन सा है? तो देखिए ये जो आपका बिहू त्यौहार है ना, ये आपका असम का एक फसल कटाई का त्यौहार है, तो बिहू आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका बिहू है ना, ये असम राज्य का एक लोक नृत्य भी है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा अन्य प्रमुख फसल उत्सव की बात कर ले, जैसे कि पूरे उत्तर भारत में आपका जो फसल कटाई का उत्सव है ना, ये आपका मकर संक्रांति है। इसके अलावा तमिलनाडु का जो फसल कटाई उत्सव है ये आपका पोंगल है। केरल का जो फसल कटाई का उत्सव है ये आपका ओनम है। इसके अलावा प्रमुख कृषि कृषि त्यौहार और उनके राज्य की बात कर ले जहां से एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि पंजाब का प्रमुख कृषि त्यौहार ये जो आपका लोहड़ी और बैसाखी है, और लोहड़ी जो है ये आपका तेरह जनवरी को मनाया जाता है और बैसाखी जो है ये आपका तेरह से चौदह अप्रैल को जो है वो मनाया जाता है। इसके अलावा मकर संक्रांति जो है पूरे उत्तर भारत का जो है एक कृषि उत्सव है। बिहू जो है ये आपका असम का एक कृषि उत्सव है। नुआखाई की बात कर ले तो ये आपका उड़ीसा राज्य का जो है एक कृषि उत्सव है। गुड़ी पड़वा जो है ये आपका महाराष्ट्र का जो है एक कृषि उत्सव है। इसके अलावा बंगाला की बात कर ले तो ये आपका मेघालय और असम का जो है एक कृषि उत्सव है। उगादी की बात कर ले तो ये आपका आंध्र प्रदेश और कर्नाटक का जो है ये आपका एक फसल उत्सव है। इसके अलावा बिशु की बात कर ले तो ये जो आपका केरल और कर्नाटक का जो है एक कृषि उत्सव है। तो ये सारे पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि ग्रेट बैरियर रीफ ये जो है कहाँ पर स्थित है? तो देखिए ग्रेट बैरियर रीफ की बात कर ले तो ये आपका ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड में स्थित है, तो क्वींसलैंड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका ग्रेट बैरियर रीफ है ना, ये विश्व का सबसे बड़ा मूंगे की दीवार है और इसे जो है पानी का बगीचा भी जो है वो कहा जाता है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा एग्जाम में पूछा जाता है कि ग्रेट बैरियर जो रीफ है ना, ये किस सागर में स्थित है? तो देखिए ये जो आपका ग्रेट बैरियर रीफ है ना, ये आपका कोरल सागर में स्थित है। और अगर इसके चौड़ाई की बात कर ले तो देखिए इसकी जो चौड़ाई है वो आपका 160 किलोमीटर जो है वो चौड़ी है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि पंजाब ये जो आपका किस खनिज हेतु जो है वो प्रसिद्ध है। तो देखिए पंजाब राज्य की बात कर ले तो यहाँ पर जो आपका नमक जो है वो सबसे ज़्यादा जो है वो प्रसिद्ध है। तो अगर ऑप्शन में आपका नमक दिया गया था तो नमक आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि पंजाब राज्य में जो है ये आपका जलोढ़ मिट्टी, जिसे जो है दोमट मिट्टी या फिर एलुवियल सॉइल भी जो है वो कहा जाता है, और इसमें जो है पंजाब में सबसे ज़्यादा जो ये पाया जाता है। और इसमें कुल भूमि क्षेत्र का जो है पंजाब में चालीस परसेंट से अधिक हिस्सा भी जो है वो कवर करता है। तो आप बताइएगा कि इसके ऑप्शन में जो वो क्या दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना 1921 में जो है किसके द्वारा किया गया था। तो देखिए विश्व भारती विश्वविद्यालय की जो स्थापना है ना, ये आपका 1921 में रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा जो है पश्चिम बंगाल के शांति निकेतन नगर में जो है वो किया गया था। तो रविन्द्रनाथ टैगोर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि उन्नीस सौ इक्यावन में जो है संसद के एक अधिनियम द्वारा जो है विश्व भारतीय विश्वविद्यालय को जो है ये आपका केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा भी जो है वो दिया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि बंगाल विभाजन ये जो है कब हुआ था। तो देखिए बंगाल विभाजन का जो निर्णय की घोषणा है ना, ये आपका 19 जुलाई 1905 को जो है भारत के तत्कालीन वायसराय कर्जन के द्वारा जो इसकी घोषणा जो वो किया गया था। और बंगाल विभाजन जो प्रभावी है ना, ये आपका 16 अक्टूबर 1905 से हुआ था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इसके परिणाम स्वरूप यानी बंगाल विभाजन के परिणाम स्वरूप ही जो है आपका 7 अगस्त 1905 को जो है कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन का भी जो घोषणा है वो किया गया था। तो 19 जुलाई 1905 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि कुतुब मीनार जो है ये कहाँ पर स्थित है। तो देखिए कुतुब मीनार की बात कर ले तो ये आपके दिल्ली के मेहरौली में स्थित है। तो दिल्ली आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले कुतुब मीनार का निर्माण जो है ये किसके द्वारा किया गया था। तो देखिए कुतुब मीनार का जो निर्माण है ना, ये आपके वेदशाला को तोड़कर जो है इसका पुनर्निर्माण जो है ग्यारह सौ निन्यानवे में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा जो इसका पुनर्निर्माण किया गया था। यानी केवल जो इसका आधार ही जो है, यानी कुतुब मीनार का जो आधार ही जो है केवल आपका कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनवाया गया था। यानी इसके जो तीन मंजिलों को जो बनाया गया था ना, ये आपके इल्तुतमिश के द्वारा बनवाया गया था। और इल्तुतमिश के द्वारा ये जो आपका तीन मंजिला है ये आपका बारह सौ बीस ईस्वी में बनाया गया था। इसके अलावा ये जो आपका पांचवी और अंतिम मंजिल है ना, ये आपका किसके द्वारा बनवाया गया था। तो देखिए कुतुब मीनार का जो पांचवी और अंतिम मंजिल है ये तेरह सौ उनहत्तर में जो है फिरोज शाह तुगलक के द्वारा जो इसे बनाया गया था। इसके अलावा बात कर ले कुतुब मीनार को जो है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जो है कब शामिल किया गया था। तो इसे जो उन्नीस सौ तिरानवे में जो है यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जो है वो शामिल किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा अन्य स्मारक की बात कर ले तो देखिए चार मीनार का जो निर्माण है ना, ये आपका मोहम्मद कुली, कुली कुतुब शाह के द्वारा पंद्रह सौ इक्यानवे जो इसका निर्माण जो है वो करवाया गया था। और ये चार मीनार जो ये कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है। इसके अलावा अगर बात कर ले इसके आर्किटेक्ट कौन रहे थे, यानी चार मीनार का जो आर्किटेक्ट है वो कौन रहे थे, तो ये आपके मीर मोमिन अस्त्रवाड़ी रहे थे। और ये जो आपका चार मीनार है ये किस स्टाइल में बनाया गया था, तो इसे जो आपका इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर में जो है इसे बनाया गया था।
इसके अलावा दिल्ली के जामा मस्जिद की बात कर ले तो देखिए दिल्ली के जामा मस्जिद का जो निर्माण है ना ये 1650 में इसकी शुरुआत हुई थी और इसका जो निर्माण है वो शाहजहां ने शुरू जो है वो करवाया था। और दिल्ली का जामा मस्जिद जो है वो पूर्ण कब हुआ था बनकर, तो ये आपका 1656 में जो ये आपका पूर्ण हो गया था। इसके अलावा दिल्ली के अलाई दरवाजे का निर्माण जो ये किसने करवाया था, तो ये अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा 1311 में जो इसका निर्माण है वो करवाया गया था। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि आर के नारायण द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी है। तो देखिए आर के नारायण द्वारा लिखित पुस्तकों की अगर मैं बात कर लूँ तो Malgudi Days, Bachelor of Arts, the Guide, the Mahabharata a shortened modern, इसके अलावा Swami and Friends, the Painter of Science, the English Teacher, the Vendor of Sweets, ये सभी जो पुस्तक है ना ये आपके आर के नारायण के द्वारा लिखा गया है। तो ऑप्शन में आपका the guide दिया गया था, तो the guide आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि मेन कैंप ये जो आपका ऑटोबायोग्राफी यानी जीवनी है, इस जीवनी के लेखक कौन है। तो देखिए ये जो आपका मेन कैंप है ना ये आपका हिटलर की जो ऑटोबायोग्राफी है और हिटलर के द्वारा जो है 1923 में जो है इसे जेल में जो है वो लिखा गया था। तो हिटलर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मेन कैंप की अगर शाब्दिक अर्थ की बात कर ले तो देखिए मेन कैंप का जो शाब्दिक अर्थ होता है ना वो आपका माई स्ट्रगल यानी मेरा संघर्ष होता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि पीलिया रोग में किसी बच्चे के जन्म के दो चार दिनों में जो है कौन से लक्षण जो वो दिखाई देने लगते हैं। तो देखिए किसी भी बच्चे का जन्म होता है और उसे जो अगर जॉन्डिस यानी पीलिया रोग हो जाता है तो उसके दो चार दिनों में जो है आंखों का सफ़ेद भाग जो है वो पीला पड़ने लगता है, यानी नवजात शिशु में जो है आंखों का सफ़ेद भाग होता है ना वो पीला पड़ने लगता है। तो ये जो आपके लक्षण जो वो दिखाई देने लगते हैं। इसके अतिरिक्त मैं आपको बता दूं कि बच्चों को जो है उल्टी और दस्त होना जो वो शुरू हो जाता है और सौ डिग्री से ज़्यादा बुखार जो है उन्हें जो है वो रहता है। तो ये जो आपके नवजात शिशु के शिशु के जो है पीलिया रोग से जो आपके लक्षण है, तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि किसी बच्चे का अगर जन्म होता है और उन्हें 24 घंटे के अंदर ही जो है जॉन्डिस हो जाता है तो उसे जो है पैथोलॉजिकल पीलिया जो है वो कहा जाता है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि रेखीय संवेग यानी लीनियर मोमेंटम का जो है आपका डायमेंशनल फार्मूला यानी वीमा जो है वो पूछा गया था। तो देखिए अगर लीनियर मोमेंटम की फार्मूले की बात कर लें तो देखिए लीनियर मोमेंटम का जो फार्मूला होता है ना वो आपका P equal to M into V होता है, यानी द्रव्यमान इंटू वेग यानी मास इंटू वेलोसिटी जो है ये आपका लीनियर मोमेंटम का जो है वो आपका फार्मूला होता है। और आपके फॉर्मूले से ही जो है आपका डायमेंशनल फार्मूला जो है वो निकाला जाता है। तो देखिए द्रव्यमान का आपका क्या होता है तो केजी होता है, यानी आपका एम क्या होगा तो आपका जीरो होगा। इसके अलावा अगर बात कर ले वेग, वेग का आपका ऐसा यूनिट क्या होता है, तो देखिए वेलोसिटी का जो ऐसा यूनिट होता है वो आपका मीटर पर सेकेंड होता है, यानी एम आपका लेंथ जो वो एल हो जाएगा। वहीं अगर पर सेकेंड यानी टी जो है टाइम आपका कितना होगा तो माइनस वन होगा। तो देखिए अगर इसके डायमेंशनल फार्मूला की बात कर ले तो M L T minus one होगा। तो इस ऑप्शन पे जिन्होंने भी टिक किया होगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि ग्लोबल ड्रम प्रोजेक्ट हेतु ग्रेमी अवार्ड जो है ये किसे दिया गया था। तो देखिए ग्लोबल ड्रम प्रोजेक्ट हेतु ग्रेमी अवार्ड जो है ये आपका जाकिर हुसैन को दिया गया था। तो जाकिर हुसैन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले जाकिर हुसैन को जो है किस कैटेगरी में ग्रैमी अवार्ड दिया गया था, तो इन्हें जो है best contemporary world music album में जो है ये आपका ग्रैमी अवार्ड दिया गया था। और जाकिर हुसैन को ग्रैमी अवार्ड कब दिया गया था, तो ये आपका 2008 में जो है वो दिया गया था। और देखिए मैं आपको बता दूं कि आपके लगातार जो है ग्रैमी अवार्ड से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। जैसे कि कल आपका पूछा गया था प्रीवियस शिफ्टों में कि आपके जो है पहले ग्रैमी पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन है, तो ये आपका तन्वी शाह है। तन्वी शाह को भी जो आपका 2008 में जो है आपका ग्रैमी पुरस्कार जो वो दिया गया था। इसके अलावा ग्रैमी पुरस्कार पाने वाले अगर पहले व्यक्ति का अगर पूछा जाए तो देखिए ग्रैमी पुरस्कार पाने वाले जो पहले व्यक्ति थे ना ये आपके पंडित रविशंकर थे। और पंडित रविशंकर को जो पहला ग्रैमी अवार्ड है ना ये आपका 1968 में दिया गया था। और किस हेतु दिया गया था, तो इन्हें वेस्ट मिस्ट मीट्स ईस्ट हेतु जो है इन्हें ग्रैमी पुरस्कार जो है 1968 में जो है वो दिया गया था। इसके अलावा पहला जो ग्रैमी अवार्ड है ये कब दिया गया था, तो देखिए पहला जो ग्रैमी अवार्ड है ना ये आपका 4 मई उन्नीस सौ उनसठ को जो वो आपका दिया गया था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि पंडित रविशंकर एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें Grammy life time achievement award जो है वो 5 ग्रैमी पुरस्कार भी जो वो जीत चुके हैं, यानी सबसे ज़्यादा जो ग्रैमी पुरस्कार है ये आपके पंडित रविशंकर जो वो जीत चुके हैं। इसके अलावा ए आर रहमान के बारे में एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है, तो देखिए ए आर रहमान को जो है स्लैम डॉग मिलीनियर के लिए जो है ये आपका दो, दो ग्रैमी पुरस्कार भी जो वो जीत चुके हैं, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा रिकी केज के जो आपका ग्रैमी अवार्ड के बारे में पूछा जाता है, तो देखिए रिकी केज का जो ग्रैमी अवार्ड है ना ये आपका 2015 में आपके जो विंड्स ऑफ समसारा हेतु जो है इन्हें ग्रैमी पुरस्कार जो है वो दिया गया था। इसके अलावा रिकी केज को जो है 2022 में भी दिया गया था। इसके अलावा रिकी केज, स्टीवर्ट कॉपलैंड और पीए दीपक को जो है 2022 में डिवाइन टाइड्स हेतु जो है ये आपका ग्रैमी अवार्ड जो है वो दिया गया था। इसके अलावा बात कर ले फालू को जो है 2022 में जो है एक कलरफुल वर्ल्ड के लिए जो है best children music album category में जो है इन्हें ग्रैमी पुरस्कार जो वो दिया गया है। तो ये सारे पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि 2023 साफ चैंपियनशिप ये जो आपका किस राज्य में हुआ है, तो देखिए अगर साफ चैंपियनशिप की बात कर ले तो इससे जो है दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन के द्वारा जो है इसे इसका आयोजन जो है वो किया जाता है। और ये जो आपका साफ चैंपियनशिप है ना एक आपका अंतर्राष्ट्रीय पुरुष फुटबॉल चैंपियनशिप है। और 2023 में जो इसका आयोजन है वो आपका 21 जून से लेकर 4 जुलाई 2023 तक जो है बेंगलुरु कर्नाटक की श्री कांतीराव स्टेडियम में जो इसका आयोजन है वो किया गया था। तो बेंगलोर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले 2023 साफ चैंपियनशिप का विजेता टीम कौन रहा था, तो ये आपका भारत देश रहा था। और उपविजेता जो ये आपका कुवैत रहा था।
और फाइनल में भारत ने जो है आपका पेनल्टी शूट आउट में जो है भारत ने जो है कुवैत को हराया था। इसके अलावा टॉप स्कोरर की अगर मैं बात कर लूँ तो देखिए 2023 साफ चैंपियनशिप में जो आपके टॉप स्कोरर और बेस्ट प्लेयर रहे थे ये आपके भारत के कप्तान सुनील छेत्री रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि 2023 IBA women world boxing championship में भारत ने जो है कुल कितने गोल्ड मेडल जीते थे? तो देखिए 2023 IBA women world boxing championship में जो है भारत के द्वारा जो आपके टोटल चार मेडल जीते गए थे और टोटल जो चारों मेडल थे ना वो आपके गोल्ड मेडल जो वो भारत के द्वारा जीते गए थे और भारत जो इसमें फर्स्ट रैंक पे रहा था। तो चार गोल्ड मेडल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और वो चार गोल्ड मेडल कौन कौन से जीते थे? तो देखिए मिनी वेट में जो है नीतू खंगास ने जो है गोल्ड मेडल जीता था, लाइट फ्लाई वेट में जो है निखत जरीन ने जो है गोल्ड मेडल जीता था, मिडिल वेट में जो है आपका लवलीना बोरगोहेन ने जो है गोल्ड मेडल जीता था और लाइट हैवी वेट में जो है स्वीटी बोरा जो है ये आपके गोल्ड मेडल जो है वो जीती थी। इसके अलावा बात कर ले 2023 IBA women world boxing championship ये जो है कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो ये आपका केडी जाधव इंडोर हॉल नई दिल्ली भारत में जो है ये आपका आयोजित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि विद्युत क्षेत्र विद्युत क्षेत्र की पुनरुत्थान वितरण क्षेत्र योजना से संबंधित गलत कथन जो आपको बताना था। तो देखिए विद्युत क्षेत्र के पुनरुत्थान वितरण क्षेत्र योजना की अगर मैं बात कर लूँ तो इस योजना का जो शुभारंभ है ना ये आपका 30 जुलाई 2022 को जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है इस योजना का शुभारंभ जो है वो किया गया था। और देखिए इस योजना की जो अवधि है ना ये आपके पाँच वर्षों की जो अवधि है, यानी वित्त वर्ष 2021-22 से लेकर जो है वित्त वर्ष 2025-26 तक जो है ये आपका योजना की जो है अवधि है। और इसमें जो आपके तीन लाख करोड़ रुपए से अधिक के परिपक्व के साथ जो है इस योजना का जो उद्देश्य है ना वो आपके वितरण बुनियादी ढांचों के जो है आधुनिकीकरण और सुदृढ़ीकरण के लिए जो है डिस्कॉम्स के वित्तीय सहायता प्रदान करना है। इसके अलावा इस योजना के लिए जो आवंटित राशि है ना वो आपके तीन लाख तीन हजार सात सौ अंठावन करोड़ रुपए जो है इस योजना के लिए जो आवंटित राशि है। और इस योजना के तहत जो है देश के उपभोक्ताओं को जो है 25 करोड़ स्मार्ट प्रीपेड मीटर उपलब्ध भी जो है वो कराना है। तो इनमें से आपका तीन तो ऑप्शन में दिया गया था। इसके अलावा जो चौथा ऑप्शन होगा ना वो आपका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसमें जो आपका गलत कथन जो है वो बताना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि गरीब कल्याण रोजगार अभियान 2020 के प्रथम चरण में जो है ये कितने राज्यों को जो है वो आपका शामिल जो है वो किया गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि गरीब कल्याण रोजगार अभियान को जो है 2020 में कोविड 19 के महामारी से पीड़ित प्रवासी मजदूरों को जो है सक्षम और उत्पन्न रोजगार की समस्या के समाधान हेतु जो है ये जो आपका अभियान है ना ये आपका 125 दिनों के लिए जो है ये आपका शुरू जो है वो किया गया था। और इसमें प्रथम चरणों में जो है आपके टोटल छह राज्यों को जो है वो शामिल किया गया था। और वो छह राज्य कौन कौन से हैं? तो पहला आपका बिहार, सेकंड आपका उत्तर प्रदेश, थर्ड आपका मध्य प्रदेश, फोर्थ आपका राजस्थान, फिफ्थ आपका झारखंड और सिक्स्थ आपका उड़ीसा। ये छह राज्यों को जो है गरीब कल्याण रोजगार अभियान 2020 के प्रथम चरण में जो है ये शामिल किया गया था।
इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि गरीब कल्याण रोजगार अभियान 2020 के तहत जो है आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसकी जो शुरुआत है ना, ये बिहार के खगड़िया जिले के ग्राम तेलिहार से जो है इसकी शुरुआत जो वो की गई थी। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि संविधान में 2023 तक जो है कितनी अनुसूचियां यानी शेड्यूल्स हैं। तो देखिए वर्तमान में अगर अनुच्छेद की बात कर ले तो वर्तमान में जो आपके मेन जो अनुच्छेद है वो आपके तीन सौ पंचानवे हैं। ऐसे कहने के लिए तो 450 से भी अधिक आपके अनुच्छेद है, लेकिन आपके क्लोज जैसे इक्यावन ए का क्लोज हो जाता है ना, इस प्रकार से जो आपके अनुच्छेद होते हैं। तो वर्तमान में जो आपके तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है। और वर्तमान में अगर अनुसूचियाँ की बात कर ले तो वर्तमान में आपके बारह अनुसूचियाँ हैं और पच्चीस भागों में जो आपका विभाजित है। तो बारह आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर मूल संविधान की बात कर ले, यानी जब संविधान बनकर तैयार हुआ था उस समय जो अनुच्छेद की संख्या थी वो आपका तीन सौ पंचानवे था और बाईस भागों में जो आपका विभाजित था और इसमें जो आपके केवल आठ अनुसूचियां थी। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि विधानसभा पर धन विधेयक जो है ये किसकी पूर्व अनुमति पर जो है ये पेश किया जाता है। तो देखिए विधानसभा पर धन विधेयक जो है ये आपके राज्यपाल की पूर्व अनुमति से ही जो है इसे प्रस्तुत जो है वो किया जाता है। तो राज्यपाल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि धन विधेयक की जो परिभाषा है ना ये किस अनुच्छेद में दिया गया है, तो ये आपका अनुच्छेद एक सौ दस में दिया गया है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि बैंकिंग टर्म में ब्याज का जो है यानी इन्वेस्ट का जो है अर्थ क्या होता है। तो देखिए बैंकिंग टर्म में जो ब्याज का जो अर्थ होता है ना, यानी ब्याज वह कीमत होता है जो आप किसी से उधार लेते हैं तो आप उसे जो है ब्याज जो है वो चुकाते हैं। वहीं अगर आप किसी को अगर आप उधार देते हैं तो आप जो है उससे ब्याज जो है वो वसूलते हैं। तो यही जो है बैंकिंग टर्म में जो ब्याज का अर्थ होता है। तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि हरिहर नाथ मंदिर के पास कार्तिक पूर्णिमा को जो है कौन सा प्राचीन पशु मेला लगता है। तो देखिए हरिहरनाथ मंदिर के पास जो है कार्तिक पूर्णिमा के दिन जो है आपका सोनपुर मेला जो है वो लगता है। तो सोनपुर मेला आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात करें ये जो आपका सोनपुर मेला ये कहाँ पर लगता है, तो ये आपका बिहार के सोनपुर में जो है प्रति वर्ष जो है ये कार्तिक पूर्णिमा में जो वो लगता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका सोनपुर मेला है ना ये आपका एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला भी है और इस मेले को जो है हरिहर क्षेत्र मेला या फिर छत्तर मेला के नाम से भी जो वो जाना जाता है। और सोनपुर मेला में जो है आपके बैल, हाथी और घोड़े की जो खरीद है ना वो सबसे ज़्यादा होती है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि साइखोम मीराबाई चानू ये जो आपका किस खेल से संबंधित है। तो देखिए अगर मीराबाई चानू की बात कर ले तो ये आपका भारोत्तोलन यानी वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। तो वेट लिफ्टिंग आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मीराबाई चानू की बात कर ले तो ये जो आपका टोक्यो ओलंपिक 2020 हुआ था ना, इसमें जो है उनचास किग्रा भार वर्ग में जो है ये भारत के तरफ से जो है ये सिल्वर मेडल जीती थी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो आपका दो का कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ था वो आपका इंग्लैंड बर्मिंघम में आयोजित किया गया था और इसमें मीराबाई चानू ने जो है कुल 200 किग्रा वजन उठाकर जो है भारत के तरफ से जो है ये स्वर्ण पदक भी जो है वो जीती थी। और मीराबाई चानू जो ये आपका किस राज्य से संबंधित है? तो ये आपका मणिपुर राज्य से संबंधित है और इन्हें जो है 2018 में जो है पद्मश्री पुरस्कार से भी जो है वो सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सरकार की नज़र में गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियां जो वो क्या होता है, यानी सरकार के नज़र में जो है नॉन डेप्ट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट जो है वो क्या होता है। तो देखिए सरकार की नज़र में इन प्राप्तियों को सरकार की देनदारियां जो वो नहीं माना जाता है। और गैर ऋण पूंजीगत प्राप्ति के अगर उदाहरण की बात कर ले तो इसमें जो आपका ऋण की वसूली, सार्वजनिक उद्यमों की बिक्री से प्राप्त आय, इसके अलावा बोनस शेयर, शेयर जारी करना, ये सभी जो है आपके गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियों के जो है ये आपके उदाहरण है। तो ये जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि इंडिया पोस्ट में कौन सा छह मेन चैनल में से जो है वो नहीं है। तो देखिए इंडिया पोस्ट में जो आपके छह मेन चैनल है वो कौन कौन से हैं? तो पहला आपका राजधानी चैनल हो गया, सेकंड आपका मेट्रो चैनल हो गया, थर्ड आपका ग्रीन चैनल हो गया, फोर्थ आपका बिजनेस चैनल हो गया, फिफ्थ आपका बल्क मेल चैनल हो गया और सिक्स्थ आपका पीरियोडिक, पीरियोडिकल चैनल हो गया। तो ये जो आपके इंडियन पोस्ट में जो है ये आपके छः मेन चैनल जो वो होते हैं। तो इनमें से आपका तीन तो ऑप्शन में दिया गया था, इसके अलावा जो चौथा ऑप्शन होगा ना वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर इंडियन पोस्ट के चैनल की बात कर ले तो ये जो आपके प्रमुख शहरों के जो है बीच मेल की तीव्र डिलीवरी की सुविधा जो है वो प्रदान करती है। और इंडिया पोस्ट जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा जो है वो डाक नेटवर्क है और इसका जो काम कार्य होता है ना वो आपके पार्सल और व्यक्तिगत पत्रों को जो है वो संभालना होता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.